भागलपुर में डिजनी लैंड मेला का हुआ भव्य उद घाटन नै साल को लेकर लगाए गए हैं ये मेला पुरारा साल 2023 अलविदा होने वाला है और नै साल 2024 का आगमन होने वाला है जिसमें बच्चों के स्कूल की चुटियां हो जाती हैं और बच्चे खूब मौज मस्ती करते हैं इसको लेकर भागलपुर में फन वर्ल डिजनी लैंड मेला का आयोजन जीरो माइल भागलपुर के समीप किया गया है आज इसका विधवत उधगाटन डिजनी लैंड संचौलक रंजन कुमार और भागलपुर के स्टीम धननजय कुमार ने फीता काट कर किया कारिकरम के दोरान संचौलक रंजन कुमार ने बताया कि डिजनी लैंड मेला के मुख्य द्वार को लंदन के टावर ब्रिज का रूप दिया गया है जो शहर में आकरशन का केंद्र बना हुआ है बच्चे बुढ़े युवा उद घाटन होते ही इसे देखने के लिए उमड पड़े मेला प्रवंधक रंजन कुमार ने बताया कि इस फन वर्ल डिजनी लैंड मेला में बड़े बड़े और आकशक जूले लगे है बच्चों के खेलने के लिए घूमने के लिए अनेकों चीजों की उपलब दता है उन्होंने आगे कहा कि हमारे मेले में 100 से उपर स्टॉल लगाए गए है इस मेले में कई शहरों से विभिन प्रकार के स्टॉल लगाई जा रही है वहीं उन्होंने बताया कि मेले में टावर जूला, ड्रैगन जूला, टोर टॉइस जूला के अलावा कई विदेशी जूले भी लोगों को खूब आकरशित कर रहे हैं साथी साथ उन्होंने बताया कई प्रकार के स्टॉलों में खासकर श्राहपुर का फरनीचर बरेली का जुमका और ठंड को देखते हुए उनी कपड़ों का स्टॉल काफी आकरशक है लेकिन मुख्य रूप से जो हम लोग का जो होता है असासन के तरफ से हम लोग इनको विशेश तोर पे बार-बार इनको यहीं समझा रहे हैं कि डेली जो सेक्यूरिटी पॉइंट ऑफ से जो चेक है उसका एक रिस्टरी मैंटेन करेंगे जो भी जूला है उसका जो भी निय तो सभी लोग आ सकते हैं और नया नव वर्स है तो सभी लोग के पास समय भी होगा बच्चे भी सकाना मिठा सब्सक्राइब का फरीचर वगेरा हो गया जूला वगेरा लगा हुआ है में ठंडा के मौसम में ओलिन भी है करें सार बातियों क्या कहना चाहिए सार बातियों पर ही कहेंगे कि आईए और आने दुठाइए क्या नाम हो है अरंजन कुमार क्या है हम ओनर हुए इसे